हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका Saviour's Education यूट्यूब चैनल पर। और अपन बात कर रहे हैं क्लास टेंथ की। क्लास टेंथ का फर्स्ट चैप्टर जो था, जो कि एक नाटक था, ड्रामा था, the book that saved the earth. इस चैप्टर को अपन कंप्लीट तीन भागों में पढ़ चुके हैं। तो अगर पहले वो वीडियो आपने नहीं देखे हैं तो पहले वो तीनों भागों के वीडियो देख लें। इसके अलावा टेंथ क्लास की पूरी सीरीज़ प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी, सारे के सारे चैप्टर्स मैंने डाल दिए हैं, तो वो भी आप देख सकते हैं। अब अपन शुरू करते हैं क्वेश्चन आंसर्स वाले सीरीज़। तो आज अपन इसमें चैप्टर फर्स्ट जो है the book that saved the earth, इसके क्वेश्चन आंसर्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन आपके पास आते रहें। तो चलो अपन शुरू करते हैं आज के इस चैप्टर को, जिसका कि टाइटल जैसा कि आपको दिख ही रहा है कि भाई Chapter 1 है आपका, जिसका कि शीर्षक है the book that saved the earth, यानी वह पुस्तक जिसने अर्थ को बचा लिया। तो पहला देखो रीड एंड फाइंड आउट, यानी कि आपके शुरू में ही जो क्वेश्चंस दे रखे थे, जिसमें पहला क्वेश्चन था why was the twentieth century called the era of book, भाई बीसवीं शताब्दी को किताबों का युग क्यों कहा जाता है, ये क्वेश्चन है। तो इसका आंसर क्या होगा, the twentieth century was called the era of book, यानी ट्वेंटियथ सेंचुरी को एरा ऑफ बुक कहा जाता है because, क्योंकि इन those days यानी उन दिनों there were books about everything, हर चीज़ की एक बुक होती है, होती थी। From the ant teaser to Julus, ant teaser से लेकर जू-, जूलस तक book taught people how to, when to and where to and why to, और बुक्स ही लोगों को गाइड करती है कि भाई कैसे करें, कब करें, कहाँ करें, क्यों करें। दे इलस्ट्रेट, वो वर्णन करती है, एजुकेट यानी शिक्षित करती है, पंक्चुएटेड लैंग्वेज या पंक्चुएशंस के बारे में नॉलेज देती है, एंड इवन डेकोरेटेड, और आदमी का सौंदर्य भी बढ़ाती है, यानी कि भाषा सुधरेगी या किताब पढ़ेगी तो नॉलेज होगा, नॉलेज ज़्यादा होगा तो आदमी की डेकोरेशन भी बढ़ेगी। In this way it is called the era of book. ये जैसा कि अपने चैप्टर में पढ़ा था तो इसलिए इसको बुक का एरा कहा जाता है। अगला देखो, who try to invade the earth in the twentieth, twenty first century. Twenty first century में किसने जो है आक्रमण का प्रयास किया था? तो in the twenty first century the Martians try to invade the earth. Martian यानी मंगल ग्रह के जो प्राणी थे उसमें mighty and powerful think tank wanted to put the earth under his rulership. Mighty think tank जो है वो अपने रूलरशिप के अंदर इसको लाना चाहता था।
अगला देखो question, what guesses are made by think tank about the books found on earth. भाई धरती पर जो बुक्स मिली उनके बारे में थिंक टैंक ने क्या अनुमान लगाया कि भाई वो बुक्स क्या हो सकती है। तो इसके बारे में अपन चर्चा कर चुके हैं चैप्टर में, तो आज फिर कर लेते हैं कि भाई आंसर्स जो है, तो आपका आंसर ये रहेगा, after seeing the books think tank says that these are eatables and call them sandwiches. यानी उसने बुक्स देखने के बाद ये कहा कि भाई ये ईटेबल्स है, यानी खाने की चीज़ें हैं और इनको सैंडविच के नाम से जाना जाता है। He tells crew members that sandwiches are the staple diet of earth. और उसने कहा कि भाई पृथ्वी के लोगों की सैंडविच जो है एक डाइट है, खाने की है। टू कंफर्म his opinion, और अपनी इस ओपिनियन को कंफर्म करने के लिए वो ऑर्डर देता है ओमेगा को खाने के लिए। ओमेगा आयोटा को कहता है और आयोटा लास्ट में सार्जेंट ऊप को कहता है और सार्जेंट ऊप इसके एक कॉर्नर को खाता है और वो बताता है कि ये बिल्कुल भी डेलिशियस नहीं थी। और but he is surprise to how the earthlings can get those sandwiches down without water. ऊप कहता है भाई उसको तो इस बात में आश्चर्य हो रहा है कि धरती के लोग किस प्रकार से इसको बिना पानी के खा लेते हैं। Noodle guesses that the earthlings do not eat them but these are communication devices. अब नूडल जो है, जो कि बहुत बुद्धिमान है, वो कहता है कि भाई धरती के लोग जो है इनको खाते नहीं है बल्कि इनको कम्युनिकेशन डिवाइस के रूप में काम करते हैं। तो Omega tries to listen them and trailed failed, और ओमेगा उसको सुनने का प्रयास करता है और उसको कुछ सुन नहीं पाता है। Noodle again suggest that they are eye communication not for ears. और लास्ट में नूडल फिर से उनको ये सजेस्ट करता है कि भाई आई कम्युनिकेशन के लिए है, ईयर कम्युनिकेशन के लिए नहीं। और at last Captain Omega tries to read it. अंततः कैप्टन ओमेगा ट्राई करता है रीड करने की। अब देखो tick the alternative, correct alternative जो है उस पर टिक मार्क करना है। पहला क्वेश्चन देखो, who wrote the play the book that saved the earth. ये प्ले किसने लिखा है? तो ये क्लेयर बाइको के द्वारा लिखा गया है। अगला क्वेश्चन देखो, which century is called the era of book. कौन सी सेंचुरी को भी एरा ऑफ बुक कहा गया है इस चैप्टर में? तो आपका सही टिक क्या होगा? ट्वेंटियथ सेंचुरी। कौन सी सेंचुरी? Twentieth century. अगला देखो, who stop the Martian invasion of 2040, 2014 में किसने रोका? तो मदर गूज नाम की जो बुक है उसने। अगला देखो, ट्रू या फॉल्स बताना है आपको। पहला है the book that saved the earth is a drama, ये एक ड्रामा है।
जो book that saved earth is a drama, तो ये फॉल्स है, ड्रामा नहीं है। इसके बाद देखो दूसरा, the people of the Mars plan an attack on the earth, Mars के लोग अटैक करने का प्रयास करते हैं, बिल्कुल सही बात है कि मार्शियंस इन्वेजन करने का प्रयास करते हैं। अगला देखो, the Martians do not leave the earth in fear, या वो भय में जो है धरती को नहीं छोड़ते हैं, तो बिल्कुल गलत है, छोड़ते हैं वो धरती को। इसके बाद देखो, twentieth century was often called the era of books, बिल्कुल सही है। Humpty Dumpty did not sit on the wall, यानी हम्प्टी डम्प्टी दीवार पे नहीं बैठे थे, तो बैठे थे, यानी ये स्टेटमेंट गलत है। अब आपको 30 से 40 शब्दों में जवाब देना है। पहला देखो, why did Think Tank expresses his passiveness with Noodle. Way think tank जो है नूडल के साथ नाराज़ क्यों होता है, अपनी नाराज़गी क्यों जाहिर करता है? क्योंकि वो उसको ढंग से सैल्यूट नहीं करता। तो देखो, Think Tank considered himself to be the most powerful and intelligent creature in the whole universe. भी थिंक टैंक क्या सोचता है कि दुनिया का सबसे ताकतवर और सबसे बुद्धिमान प्राणी जो है वही है। Noodle was his apprentice, Noodle उसका सहयोगी था। He forget to pay the part of his salutation, और वो उसको सैल्यूट करने का कुछ भाग, कुछ हिस्सा जो है भूल चुका था। एंड स्टूड बिसाइड हिम, और जो कि उनके बगल में खड़ा था। Therefore Think Tank expressed his passiveness with Noodle, और इसीलिए वो नूडल के साथ अपनी पैसिवनेस यानी नाराजगी को जाहिर करता है। What does Think Tank describe the earth, Think Tank जो है पृथ्वी के बारे में क्या वर्णन करता है? तो देखो, Think Tank describes the earth as a ridiculous little planet, यानी एक हास्यास्पद छोटा सा ग्रह के रूप में इसका डिस्क्रिप्शन करता है, वर्णन करता है। He gives no importance to the earth, वो पृथ्वी को कोई भी इम्पोर्टेंस नहीं देता। And think is it as a insignificant place, और इसको अपर्याप्त स्थान के रूप में वो बताता है। He decide to put the earth under his generous rulership, और वो तय करता है कि धरती जो है वो उसके जनरस रूलरशिप में आ जाए, उसके कब्जे में आ जाए। Who eat the sandwich ultimately, ultimately sandwich किसने खाया? तो सैंडविच जो है ऊप ने खाया, ये जैसा कि आपको पता ही है। अगला देखो, how does the Think Tank wish to be saluted, Think Tank क्या चाहता था कि उसको सैल्यूट कैसे किया जाए? तो थिंक टैंक कैसा चाहता था? सिंग सॉन्ग मेथड में, जैसा कि अपन ने चैप्टर में पढ़ा ही है। तो Think Tank is a great and mighty commander in chief who wishes completely salute in a sing song manner, और Noodle saluted him as a O great and mighty Think Tank, the ruler of Mars and her two moons, most powerful and intelligent creature in the whole universe, what are your orders. तो इस तरीके से वो चाहता था।
अगला देखो, what does Oop think about the library. ऊप जो है वो क्या सोचता है लाइब्रेरी के बारे में, लाइब्रेरी क्या है? तो Oop has no idea about library when he already visited the seven galaxies. भाई ऊप को नहीं पता, वो सेवन गैलेक्सीज में घुमा है फिर भी लाइब्रेरी के बारे में उसको कोई आइडिया नहीं है। He had never visited such a unique place, वो ऐसे स्थान पर कभी नहीं गया, यानी ऐसा स्थान उसने कभी नहीं देखा। He takes the books and as hats and library as a haberdashery, और वो बुक्स को तो हैट की तरह कंसिडर करता है कि भाई ये हैट होगा, और लाइब्रेरी को हैबरडेसरी के रूप में। हैबरडेसरी क्या होती है? एक shop, the shop which sells clothing and small articles of dresses, यानी कि जो कपड़े या छोटे आर्टिकल्स है ड्रेस के वो बेचता हो। अगला देखो, how does the picture of Humpty Dumpty look like. Humpty Dumpty की पिक्चर कैसी दिख रही थी? तो Oops turn the large picture of Humpty Dumpty towards Think Tank, it looks like Think Tank who screams and holds his hats. वो कि जिस बिल्कुल थिंक टैंक के जैसी लगती थी, इसलिए वो चीखा और उसने अपना जो है सर पकड़ लिया और उसने कहा अरे ये तो मैं हूँ। और even the brain of Humpty Dumpty is similar to the that of Think Tank, यानी उसका जो ब्रेन था, ब्रेन की साइज या बनावट भी हम्प्टी डम्प्टी की तरह ही, थिंक टैंक की तरह ही दिखाई दे रही थी। What question does Think Tank ask the mirror. Mirror में वो क्या क्वेश्चन पूछता है? तो मिरर में क्या पूछता है? Think Tank ask the mirror the who the most fantastically intelligently gifted being in the land, ये क्वेश्चन पूछता है। He also ask the mirror whether the Martians are not the handsome race. वो ये भी पूछता है क्या मार्स ग्रह के प्राणी जो है वो एक खूबसूरत प्रजाति नहीं है क्या? He is great and mighty commander in chief and desires to put under, ये अलग आ गया क्वेश्चन। अगला देखो, what did the books teach in twentieth century. Twentieth century में बुक्स क्या क्या सिखाती थी? तो देखो how to, when to, where to and why to, ये सारी चीज़ें they illustrate, educate, punctuated and decorate, यहाँ तक। Who try to invade the earth in twentieth century, तो ये मार्शियंस जो है इन्होंने प्रयास किया था। और ये अपने अंडर से ये रिपीट हो गए क्वेश्चन शायद। अगला देखो, हु, अच्छा वो तो रीड द था, अबाउट द रीड में ये पीछे आए हैं। देखो who are, why are books referred as man's best friend. भाई बुक्स को जो है मनुष्य का बेस्ट फ्रेंड क्यों कहा जाता है? तो इसमें आप आराम से आंसर लिख सकते हो कि the books are the treasure of infinite knowledge, यानी जो है बुक्स अथाह ज्ञान का भंडार होते हैं। We read them and get noble ideas from them. उनको पढ़ते हैं, उनसे बहुत अच्छे आइडियाज़ हमें आते हैं। After reading books we become wise. पुस्तकें पढ़ के हम बुद्धिमान बन सकते हैं। They charge nothing, instead they motivate and encourage us for good deeds. और इसके अलावा इनसे बदले में हमें कोई चार्ज नहीं लेती, यानी कुछ नहीं लेती, और हमें मोटिवेटेड रखती है, अच्छे कार्य करने के लिए प्रेरित करती है। What was Think Tank thought about the magnificent brilliance? Magnificent brilliance के बारे में क्या विचार था? तो उसने जो है <clears throat> Think Tank has thought about the vitamin magnificent brilliance, यानी विटामिन से जो है ब्रिलियंस को बढ़ाया जा सकता है। और उसने जो है अपने केमिकल डिपार्टमेंट थे उनसे जो है इंटेलिजेंस इंक्रीज के कैप्सूल्स भी इनको दिलवा रखे थे और उन्होंने कहा भी तुरंत इनको खाओ और कोड को डेसिफर करो। <clears throat> What is the Think Tank's planning about the earth? Earth के बारे में उसकी क्या प्लानिंग थी? तो उसकी प्लानिंग क्या थी? इसके ऊपर आक्रमण करने की, इन्वेड करने की, क्योंकि एक तुच्छ सा ग्रह था, रिडिकुलस प्लेनेट, हास्यास्पद प्लानेट था, और इस पर जो है वो आक्रमण करना चाहता था, अपने रूल में लाना चाहता था। Why is Think Tank's escape space crew puzzled on the earth? भाई स्पेस क्रू जो उसने भेजा था वो पजल्ड यानी क्यों उलझन में पड़ गया, क्या उलझन आई उसके सामने? तो देखो स्पेस क्रू के सामने क्या उलझन आई। Think Tank's space crew has arrived on the earth and taken shelter in some sort of square place. एक स्क्वायर प्लेस पे उन्होंने शेल्टर लिया। The place is full of peculiar items, और ये जो है बुक से भरा हुआ था। The members of this crew take these books as sandwiches but unable to eat them. इनको सैंडविचेस माना लेकिन वो खा नहीं सके। When they are told that, और जब उनको ये बताया गया Earthlings use them as communication devices, कि भी इनको कम्युनिकेशन डिवाइस के रूप में काम लिया जाता है, तो उन्होंने सुनने का प्रयास किया लेकिन कुछ भी नहीं सुन पाए, इसलिए वो बिल्कुल पजल्ड थे। How does Noodle suggest to Think Tank about books? Noodle ने क्या सजेस्ट किया? तो देखो Noodles reveals the secret of the books which are considered sandwiches in the play are very humble manner. बहुत ही विनम्रतापूर्ण तरीके से वो बताता है और वो कहता है कि भाई उसने जो है सर्वेयर फिल्म्स में देखा है कि ये सैंडविचेज जो है ये किस काम आते हैं, खाने के काम नहीं आते बल्कि ये कम्युनिकेशन डिवाइस के रूप में काम आते हैं। अगला देखो आंसर अबाउट द 60 वर्ड्स में क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। तो why did Think Tank's plan fail to invade earth? भाई थिंक टैंक का प्लान क्यों फेल हो गया?
इसका कारण क्या था? तो कारण आपको पता ही है कि थिंक टैंक जो है अपने आप को सबसे शक्तिशाली और सबसे बुद्धिमान प्राणी मानता है इस प्ले के अंदर, लेकिन वो जो है है नहीं इसमें। वो कमांडर इन चीफ है मार्स स्पेस कंट्रोल का। उसकी इच्छा है अर्थ को अपने रूलरशिप में लाने की, क्योंकि अर्थलिंग्स को वो जो है बहुत ही अगली क्रिएचर मानता है और प्रिमिटिव ब्रेन वाले मानता है, यानी तुच्छ सा दिमाग है उनमें। He became aware of the secret power of earthlings from the little book which the member of his crew unable to read. अब जब उसके क्रू मेंबर्स उस बुक्स में उसके बारे में पढ़ते हैं तब उसको आइडिया लगता है कि भाई पृथ्वी के लोग तो बहुत इंटेलिजेंट है। They think that the book is written in a certain code which shows magnificent intelligence of earthlings. और वो सोचते हैं कि बुक्स को किसी कोड में लिखा गया है जिससे जो कि उनकी बुद्धिमत्ता को शो करती है। They have discovered how to combine agriculture and mining. उन्होंने ये भी सीख चुके हैं कि भाई कैसे एग्रीकल्चर और माइनिंग को मिक्स किया जाए। They also grow crops of rare metal and high explosive. उन्होंने, उसने ये भी एज्यूम कर लिया कि भाई ये लोग जो है बहुत ही दुर्लभ धातु और जो एक्सप्लोजिव्स है उनको भी उगाना शुरू कर दिया है। Think tanks find the earthlings are certainly superior to the Martian. और वो सोच लेता है कि मार्शियन से वो ज़्यादा सुपीरियर है और इसीलिए जो है वो धरती को छोड़ने के लिए कहता है। कैरेक्टर स्केच बताना है नूडल का, तो नूडल यहाँ इस प्ले में सबसे ज़्यादा जो है ये ड्रामा नहीं हो के प्ले है, तो इस प्ले के अंदर जो है नूडल आपका सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट प्राणी है। Noodle is an obedient apprentice. अब इतनी नॉलेज होने के बाद भी वो बिल्कुल ओबीडियंट है, आज्ञाकारी है, जो कि मार्स का रूलर ऑफ मार्स है, उसका अप्रेंटिस है थिंक टैंक का। He is more wiser and familiar with the facts of the earthlings as compare to Think Tank. Think Tank से उससे ज़्यादा पता है अर्थ के बारे में। He has an act to tackle and flatter his boss. और वो जो है अपने बॉस की फ्लैटरिंग करता है, चापलूसी कर रहा है। Whenever he had to correct him, he would present his thought as being of no particular importance. और जब भी अपने बॉस को करेक्ट करना हो तो वो इस तरीके से अपनी बात कहता है कि उसकी बात का कोई महत्व नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है। He rectifies his mistakes in humble manner. वो अपनी गलतियों को सुधारता है बिल्कुल भी विनम्र तरीके से। He a polite member of Think Tank's crew and cooperate with the other members and effectively carries out the orders of the commanders. बिल्कुल कोऑपरेट मेंबर है, कोऑपरेट करता है सबके साथ और बड़ी प्रभावशाली तरीके से सब चीज़ें संभालता है। और प्रैक्टिकल मैन इन रियल, वास्तव में प्रैक्टिकल आदमी है। What do you know about Think Tank after reading the play? Play को पढ़ने के बाद आपको थिंक टैंक के बारे में क्या लगता है, वो कैसा है?
तो देखो एम्बिशियस है यानी कि जो है महत्वाकांक्षी है, एरोगेंट घमंडी है, माइटी यानी ताकतवर है, पावरफुल कमांडर इन चीफ है जो कि अपने एम्पायर को एक्सटेंड करना चाहता है और धरती पर जो है आक्रमण करता है। He has a false view about the earthlings that can do no harm to Martians. और उसमें ये एक गलत धारणा भी है कि भाई अर्थ के लोग मार्शियंस को कुछ नहीं बिगाड़ सकते। He is very disciplined in impatient commander, बहुत ही ज़्यादा डिसिप्लिन्ड है यानी कि सैल्यूटिंग को भी जो है वो बिल्कुल तरीके से चाहता है और इम्पेशेंट है यानी धैर्य बिल्कुल भी नहीं है। His commands must be followed in word and spirit, उसके जो कमांड है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से उनको फॉलो किया जाता है। इसके अलावा देखो he has great knowledge and experience by which he guesses very well. उसके पास बहुत सारा नॉलेज है जिससे कि वो अनुमान लगा लेता है। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चंस जो है इसमें आप पूरा इसको पढ़ ले, पढ़ सकते हैं, जो भी नहीं समझ में आए कमेंट में डाल सकते हैं। अगला देखो how were friendly relations established between people of Mars and people of earth. किस प्रकार से जो है मार्स के लोगों के बीच और धरती के लोगों के बीच संबंध को जो है एस्टेब्लिश किया जा सकता था, स्थापित किया जा सकता था। तो देखो इसके अंदर जो चैप्टर्स में दे रखा है ट्वेंटी फिफ्थ सेंचुरीज तक क्या होगा। तो देखो with the passage of time the relationship of the people of Mars and the people of earth become cordial, यानी बहुत ही ज़्यादा कॉर्डियल हो जाएगा, हार्दिक संबंध रहेंगे, उनके दिल से संबंध रहेंगे। Perhaps the earthlings have sharper ears <clears throat> than we do. Why does Iota say so? Iota ऐसा क्यों कहता है कि शायद पृथ्वी वालों के कान जो है वो हमसे ज़्यादा तेज है, क्योंकि वो उनमें से कोई भी बात सुन नहीं पाता जब वे कहते हैं कि भाई ये सैंडविचेस को सुनो। इसके बाद देखो वोकेब फॉर्म के क्वेश्चंस आ गए, जिसमें आपको क्या करना है कि words <clears throat> Often new words are formed for the existing one by adding in small unit either at the beginning or the end. अब एक नए वर्ड जो भी बनते हैं वो पुराने शब्दों में ही या तो आगे कुछ जोड़ने से या पीछे कुछ जोड़ने से, जैसा कि हिंदी में प्रत्यय और उपसर्ग होते हैं उसी प्रकार से ही होते हैं। तो यहाँ भी प्रीफिक्स का मतलब, प्री का मतलब होता है पहले, फिक्स का मतलब लगना। पहले लगकर जो शब्दों के अर्थ को बदलते हैं वो कहलाते हैं प्रीफिक्स, यानी जिनको हिंदी में कहते हैं उपसर्ग। और दूसरे जो है सफिक्स, जो कि पीछे लग के अर्थ को बदले वो होते हैं सफिक्स। तो जैसे प्रीफिक्स ये है in, on, im, in, non, ab, dis, mis etcetera. जैसे insane, unfair, impossible, illegal, non violence, abnormal, dislike, misbehave, तो ये आगे जुड़े हैं। इसी प्रकार से सफिक्स जो पीछे जुड़ते हैं, जैसे कि यहाँ पर जो है देखो I O N, C A T I O N, M E N T, I O U S, A L O U S, N E double S, I T Y, full. जैसे एजुकेट का हो गया एजुकेशन, एग्री का हो गया एग्रीमेंट, मल्टीप्लाई का मल्टीप्लिकेशन, करेज का करेजियस, मिस्ट्री का मिस्टीरियस, उसी प्रकार से एक्सीडेंट का एक्सीडेंटल, चीयर का चीयरफुल। तो ऐसे नए वर्ड शब्दों का चुनाव मतलब निर्माण किया जा सकता है। अब देखो यहाँ पर आपको क्या करना है, इसी प्रकार के एडजेक्टिव जो है उनका प्रयोग करना है। वैसे तो देखो Noodle flatters think tank by calling him the most, power का हो जाएगा पावरफुल, तो यहाँ पहले में लिखना है आपको पावरफुल। दूसरा देखो the Martians call the earth a mud, तो मड का कर दोगे muddy, muddy ball. The earthlings have taught their animals music, तो म्यूजिक का करना है म्यूजिकल, म्यूजिकल हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा देखो डस्ट का, ए, डस्ट हो जाएगी डस्टी, और इसके बाद देखो वंडर का हो जाएगा वंडरफुल, जैसे कि आंसर्स आपको यहाँ दे रखे हैं। अगला देखो यहाँ पर जो है सिनोनिम्स, सिनोनिम्स का मतलब होता है सेम मीनिंग वाले, ऐसे शब्द जिनका अर्थ जो है एक जैसा हो, जैसे हिंदी में पर्यायवाची होते हैं वैसे। तो यहाँ पर देखो अपन सीधे ही वर्ड्स के बारे में ही चर्चा करते हैं भाई लाफेबल, लाफेबल का होगा रिडिकुलस, हास्यास्पद। चार्मिंग, चार्मिंग का मतलब होगा अट्रैक्टिव यानी आकर्षक। मूविंग, मूविंग का मतलब होता है चलने वाला, तो टिकिंग। उसके बाद अटैक, अटैक का मतलब होता है आक्रमण, तो इसके लिए सिमिलर वर्ड है इन्विजन। और फाइंड का मतलब होता है खोज, ढूंढना, तो डिस्कवर, ठीक है। इसके बाद देखो यहाँ पर जो है आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूट्स दिया हुआ है, यानी एक शब्द में जो है वो पूरे वाक्यांश का अर्थ एक शब्द में बताना है, तो क्या होगा। तो यहाँ पर जो है आपको वन वर्ड से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे हैं कि भाई देखो think tank poses a man to be a wise man as if he possesses the knowledge of an encyclopedia. Encyclopedia का मतलब क्या होता है, ऐसी बुक जिसमें सारा नॉलेज हो। अगला देखो ये दे रखा है book giving the complete information about branch of knowledge. अगला देखो a apparent showing slides of history, history की जो स्लाइड्स शो करने वाला तो हिस्टोरिस्कोप होगा। अगला देखो a place where hay और कॉर्न आर स्टोर्ड, ऐसा स्थान जहाँ पर जो है वो घास और अनाज रखा जाता है तो उसको कहा जाता है बार्न, ठीक है। इसके अलावा देखो अगला illegal writings, illegible writing. Illegible writing का मतलब ऐसी राइटिंग जिसको कि पढ़ा नहीं जा सके, तो उसको कहेंगे स्क्विगल्स। क्या कहेंगे? स्क्विगल्स। और अगला पांचवा देखो, a place where objects of old civilisations are stored. पुरानी सभ्यताओं के जो सामान रखे जाते हैं उसको कहा जाता है म्यूजियम। इसके बाद देखो ग्रामर से रिलेटेड एक्सरसाइज आ गई आपकी। तो टेंस मैंने बहुत अच्छे से समझा रखे हैं, फिर भी जो है इस एक्टिविटी में आप खुद कर सकते हो, नहीं कर सकते तो यहाँ आंसर्स यहाँ दे रखे हैं, क्यों आए हैं, क्या कुछ भी नहीं समझ में आए तो वो कमेंट में डाल सकते हो। ये आपका सिंपल प्रेजेंट टेंस से रिलेटेड हो गया। आगे देखो अगली एक्सरसाइज जो है प्रेजेंट प्रोग्रेसिव, जिसको कंटिन्यूअस भी कहा जाता है, उससे रिलेटेड ये एक्सरसाइज दे दी कि भाई ऊपर लिखा हुआ है प्रेजेंट प्रोग्रेसिव। और इसके बाद अगला जो है यहाँ पर आपको प्रेजेंट परफेक्ट से रिलेटेड ये पूरी पूरी एक्सरसाइज दी गई है। तो प्रेजेंट से रिलेटेड सारे एक्सरसाइज यहाँ अपने को दे रखे हैं। इसके अलावा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस के भी दे रखी है, यानी सारे चारों प्रेजेंट की एक्सरसाइज आपको दे रखी है। इस एक्सरसाइज को आप पढ़ें, आंसर्स भी मैंने दे दिए हैं। अगर कुछ भी नहीं समझ में आए तो आप कमेंट में डाल के पूछ सकते हैं। इसके अलावा कुछ एडिशनल क्वेश्चंस भी दिए हैं, इनको भी आप चाहो तो पढ़ सकते हो। और इसको जो है ये जो PDF है इसको मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भेजने का प्रयास करूंगा, ताकि आप उस लिंक से इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं और जहां भी प्रिंट आउट लेना चाहें या ऐसे ही पढ़ना चाहें तो भी आप पढ़ पाएंगे। तो I hope आपका ये वीडियो जो है, जो कि आज अपन Chapter 1 के क्वेश्चन आंसर्स पे बेस्ड था, आपको समझ में आया होगा। इसी के साथ इस सेशन को यहीं विराम देंगे। बने रहिए चैनल के साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए thank you. जय हिंद, जय भारत।